नमस्ते दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र, हिंदी विभाग, रयत शिक्षण संस्था का महाराजा जीवाजीराव शिंदे महाविद्यालय श्रीगोंदा, आप सभी लोगों का आज के पाठ में स्वागत करता हूं। यह पाठ शैक्षणिक उद्देश्य के लिए किया गया है, जिससे हमारे छात्रों को लाभ हो। आज के पाठ में हम देखने वाले हैं गोस्वामी तुलसीदास जी का जीवन परिचय। हम सभी लोग जानते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास विस्तृत है। हिंदी साहित्य के जो चार कालखंड बनाए गए थे, काल बनाए गए थे, उनमें था आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। जिस समय भक्तिकालीन साहित्य की परंपरा शुरू हुई, यह भक्तिकालीन साहित्य हिंदी साहित्य का सुवर्णकाल माना जाता है। हिंदी साहित्य में सर्वाधिक योगदान इसी कालखंड के साहित्य का है, जिन्होंने जो साहित्य जन सामान्य तक पहुंचा था। विशेष रूप से भक्ति काल में दो काव्य धाराएं प्रवाहित हुई, एक सगुन भक्ति धारा और दूसरी थी निर्गुण भक्ति धारा। निर्गुण भक्ति धारा के कवियों में हम लोग जानते हैं कबीर का नाम आता है। निर्गुण भक्ति धारा की दो शाखाएं हैं, प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी। और वहां पर प्रेमाश्रयी के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी को माना जाता है और ज्ञानाश्रयी के कबीर को माना जाता है। उसी प्रकार सगुन भक्ति धारा निर्गुण भक्ति धारा से भी अधिक लोकप्रिय हुई। उसका कारण भी ये था कि वैष्णव भक्ति की यह परंपरा जब शुरू हुई तो सर्वसामान्य व्यक्ति भी इस भक्ति भावना में लीन हो सकता था। नवधा भक्ति इस कालखंड में अधिक प्रचलित हुई। इसमें भी सगुन भक्ति धारा में विशेष रूप से दो काव्य धाराएं प्रवाहित हुई। एक थी कृष्ण भक्ति धारा और दूसरी थी राम भक्ति धारा। अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि राम भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि के रूप में हम लोग गोस्वामी तुलसीदास जी का नाम लेते हैं। उनका रामचरितमानस राम भक्ति धारा का प्रतिनिधि ग्रंथ माना जाता है। और उसी प्रकार कृष्ण भक्ति धारा में हम सभी लोग जानते हैं सूरदास का सुरसागर प्रतिनिधि ग्रंथ माना जाता है। आज हम लोग भक्तिकालीन सर्वश्रेष्ठ कवि जिन्हें हम लोग कहते हैं गोस्वामी तुलसीदास जी का संक्षिप्त परिचय देखने वाला है। मैं अभी आपको एक बात भी कह देता हूं कि यह जो परिचय है हिंदी साहित्य के इतिहास के ग्रंथों में जिन बातों को अधोरेखित किया गया है उनके आधार पर मैंने ये परिचय देने का प्रयास किया है, क्योंकि संतों के जीवन परिचय के संदर्भ में अनेक विवाद होते हैं, क्योंकि कभी-कभी उसके आधारभूत जानकारी प्राप्त नहीं होती, इससे कभी-कभी गलतियां हो सकती है। इसलिए मैंने कोशिश की है हिंदी साहित्य के इतिहास का का अध्ययन अध्यापन जिस पद्धति से होता है उस पद्धति से मैंने परिचय कर दिया है। गोस्वामी तुलसीदास, इनका स्थान राम भक्ति शाखा में है, भक्ति काल के साहित्य में है, सगुन काव्य धारा के ये प्रमुख कवि माने जाते हैं। उसी के साथ साथ हम सभी लोगों को ये पता होना चाहिए कि भारत में भारत में वैष्णव भक्ति की परंपरा को अगर सर्वाधिक लोकप्रियता प्राप्त हुई है तो वो राम भक्ति को है। <clears throat> गोस्वामी तुलसीदास जी का परिचय हम लोग संक्षिप्त रूप में देखें। उनका जन्म ईस्वी सन 1511 में माना जाता है और 1623 में मृत्यु मानी जाती है। उनकी माता का नाम हुलसी, पिता का नाम आत्माराम दुबे था। वो बचपन में ही अधिक दिन गर्भ में रहने के कारण जब उनका जन्म हुआ तब वह बहुत बड़े लग रहे थे और उनके मुंह में दो दांत आगे आए हुए थे। और सबसे पहला ऐसा कहा जाता है कि उनके मुख से राम शब्द निकला, इसलिए उनका नाम राम बोला रखा गया था। उसी के साथ साथ उनके जीवन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रेरणा का जिन्होंने जिनका स्थान है वह है उनकी पत्नी रत्नावली। रत्नावली तुलसीदास जी की पत्नी का नाम है। रत्नावली के संदर्भ में और तुलसीदास जी के संदर्भ में एक किंवदंती प्रसिद्ध है। वह यह है कि जब तुलसीदास जी का विवाह रत्नावली से हुआ, वह रत्नावली से बहुत प्रेम करते थे। वह रत्नावली के प्रति इतने आसक्त हो गए थे कि रत्नावली को अ, अकेला छोड़ नहीं सकते थे। और रत्नावली एक बार अपने मायके अधिक दिन रही, इसीलिए तुलसीदास ये नहीं सह पाए और अपनी पत्नी को मिलने के लिए वो मायके गए, वो भी रात के समय। जब तुलसी जी रत्नावली के मायके पहुंचे या तुलसी जी अपने ससुराल में पहुंचे, उस समय रत्नावली को ये बहुत बात खटकी, ये खटकी कि इतनी अधीरता मेरे प्रति क्यों है। इसीलिए इसीलिए रत्नावली ने कुछ खड़े बोल सुनाए। रत्नावली पढ़ी लिखी प्रकांड पंडित थी। उन्होंने जो बात कही वो तुलसी को बड़ी अजीब और लग गई। जैसे कहते हैं ना कि कोई घटना या दुर्घटना, कोई मौका, कोई ऐसा क्षण मनुष्य के जीवन में आना चाहिए कि पूरा जीवन हमारा परिवर्तित हो जाता है। ऐसे ही, ऐसा ही परिवर्तन तुलसी जी के जीवन में आया। जब वह रत्नावली जी के पास पहुंचे तब रत्नावली ने जो बोल सुनाए, ऐसा कहा जाता है, तो वो बोल कौन से है वह हम लोग देखते हैं। रत्नावली ने जो उपदेश सुनाया वह यह था, अस्थि चर्ममय देह तासो ऐसी प्रीति, अस्थि चर्ममय देह यह तासो ऐसी प्रीति, नेकु जो होती राम से, नेकु जो होती राम से तो काहे भवभीति।
बहुत सुंदर बात कही है कि तुम जो शरीर शरीर नष्ट होने वाला है, जो हड्डियां, दो जो त्वचा हमारी नष्ट होने वाली है, उस नष्ट प्राय शरीर से आप इतना प्रेम करते हो। अरे ऐसी ही प्रीति, ऐसी ही भक्ति अपने प्रभु श्री राम में होती तो आपको ये भीति भी नहीं होती और आपको डर भी नहीं लगता। ऐसे भगवान की भक्ति करो। इस प्रकार का संदेश रत्नावली ने दिया। tulasidas की जी की, tulasidas जी की आंखें खुल गई और वह अपनी राम भक्ति, राम भक्ति में जुड़ गए। इस बात का झटका tulasidas को इतना लगा कि वह इसके बाद राम भक्ति में जुड़ गए। tulasidas जी के गुरु का नाम, tulasidas जी के गुरु का नाम नरहरि दास था। अब हम लोग देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं tulasidas जी की प्रमुख कृतियां। भक्ति काल के साहित्य में tulasidas की कृतियों में विशेष रूप से ramcharitmanas का महत्वपूर्ण स्थान है। ramcharitmanas की रचना का कालखंड संवत 1631 माना जाता है। काव्य प्रकार यह प्रबंध है, प्रबंध काव्य प्रकार है। यह ramcharitmanas महाकाव्य की श्रेणी में आता है। सात कांडों में विभाजित है। विशेष रूप से ये जो सात कांड है, ये पूरी राम कथा जो बुनी गई है, राम जन्म से लेकर अयोध्या की राज्य की स्थापना तक, मतलब उसमें सारी बातें आती हैं। पहला कांड है बाल कांड, दूसरा है अयोध्या कांड, तीसरा है अरण्य कांड, चौथा है किष्किंधा कांड, पांचवा है सुंदर कांड, छठा है लंका कांड और सातवां उत्तर कांड। इन सात कांडों में ये सारी कथा विभाजित है और ये हम सभी लोग जानते हैं, इन कांडों के शीर्षक से ही पता चल जाता है कि इसमें राम जी की कौन सी कथा होगी। विशेष रूप से ramcharitmanas की जो भाषा थी, जनभाषा उस समय अवधी थी और इसी लोक भाषा अवधी में यह काव्य लिखा गया है। ये इसकी शैली दोहा एवं चौपाई की श्रेणी में आती है। दोहा और चौपाई का प्रयोग करके विशेष रूप से ramcharitmanas लिखा गया है। ramcharitmanas में अंगीकृत रस या प्रमुख रस जो माना जाता है, शांत रस ramcharitmanas का प्रमुख रस है। ramcharitmanas का महत्व एवं उसकी कुछ विशेषताएं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। विशेष रूप से ramcharitmanas में पारिवारिक आदर्शात्मक काव्य है। पारिवारिक आदर्श कैसे होने चाहिए, आदर्श माता, आदर्श पिता, आदर्श बंद भाई, ये सारी चीजें, आदर्श पत्नी, आदर्श पति और आदर्श राजा और आदर्श राज्य, ये सारी बातें हैं। मतलब हम लोग जिसे कहते हैं ना कि आदर्श की स्थापना कोई ना कोई हमारा आदर्श होना चाहिए, तो आदर्श नायक के रूप में राम का चरित्र चित्रण इसमें हुआ है। विशेष रूप से पारिवारिक दृष्टि से आदर्शात्मक काव्य ये माना जाता है।
यह रामचरितमानस की प्रमुख विशेषता है। दूसरी है भारतीय संस्कृति का चित्रण। भारतीय संस्कृति में राजा प्रजा के संबंध कैसे होने चाहिए, मित्र के संबंध कैसे होने चाहिए, समाज को कितना महत्व देना चाहिए, समाज की बातों के ऊपर आधारित यह काव्य है। इसलिए भारतीय संस्कृति के का सिंबल भी माना जा सकता है, प्रतीक भी माना जा सकता है रामचरितमानस। सगुन भक्ति का प्रतिपादन इसमें किया गया है। अगली विशेषता बहुत महत्वपूर्ण है। इस कालखंड में हम लोग जानते हैं सगुन भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा दोनों प्रवाहित हुई थी, लेकिन सगुन भक्ति धारा की रामचरितमानस की विशेषता है कि इसमें सगुन और निर्गुण दोनों भक्तियों का समन्वय किया गया है। सगुन भक्ति को उद्घाटित किया गया है, लेकिन निर्गुण का विरोध भी नहीं किया है। यह महत्वपूर्ण बात तुलसी जी के रामचरितमानस में दिखाई देती है। तुलसी जी के रामचरितमानस में दानवता पर दानवता पर मानवता की विजय रेखांकित की गई है, अंकित की गई है और ये महत्वपूर्ण है कि दानवता पर मानवता की ये जो विजय है, ये महत्वपूर्ण इस रामचरितमानस का उद्देश्य है। आदर्श नायक की प्रतिस्थापना इस काव्य में की गई है। महाकाव्य कैसा होना चाहिए, उसका नायक कैसा होना चाहिए, लेकिन नायक को आदर्श रूप में प्रस्तुत करना रामचरितमानस का उद्देश्य है। हम सभी लोग जानते हैं रामकथा और उसमें राम का आदर्श चरित्र हम सम, आदर्श नायक के रूप में हमारे सम्मुख आते हैं। रामचरितमानस की और दूसरी लोकप्रियता का आधार है लोक संग्रह की भावना। विशेषता रामचरितमानस में भारतीय समाज के सभी घटकों का विचार किया गया है। जो जो निर्गुण कवि घर घर जाकर संग्रहित कर कर अपनी खंडन शैली का प्रयोग करके प्रस्तुत करते थे, यहाँ पर रामचरितमानस मानस में मंडन शैली का प्रयोग किया गया है, जिससे जनमानस में रामचरितमानस लोकप्रिय हुआ है। वैष्णव और शैव भक्ति भावना में समन्वय। भक्ति काल का कालखंड हम सभी लोग जानते हैं। भारत में शैव भक्ति और वैष्णव भक्ति ये दो भक्ति धाराएं महत्वपूर्ण प्रवाहित होती है, लेकिन लेकिन यह रामचरितमानस की विशेषता है कि यह वैष्णव भक्ति परंपरा का ग्रंथ होने के बावजूद इसमें वैष्णव विष्णु के रूप राम की महती होने के बावजूद शिव भावना शैव भक्ति को भी प्रधानता दी गई है। रामचरितमानस में अनेक ऐसे प्रसंग हैं जहां पर आप लोगों को निर्गुण भक्ति धारा का भी प्रयोजन, भक्ति का भी प्रयोजन मिलेगा और शिव की भक्ति भी आपको दिखाई देगी। राजनीति का धार्मिक एवं नैतिक दृष्टि से प्रतिपादन रामचरितमानस में किया है।
हम सभी लोग जानते हैं रात रामचरितमानस की कथा सात कांडों में है, लेकिन उसका जो सातवां या आखिरी कांड है उत्तरकांड का जो सातवां आखिरी कांड है उत्तरकांड, यह रामचरितमानस का महत्वपूर्ण कांड है, जिसमें राजा कैसे होनी, कैसा होना चाहिए, राज्य कैसा होना चाहिए, आदर्श राज्य की स्थापना इसमें दिखाई देती है और उसमें भी धार्मिक एवं नैतिक दृष्टि से राज्य कैसे चलाना चाहिए, इसका संदेश हमें रामचरितमानस देता है। आदर्श राम राज्य की स्थापना ये उसी में के अंतर्गत आता है कि आदर्श राम राज्य कैसा होना चाहिए, इसका सुंदर उदाहरण रामचरितमानस में उत्तरकांड में आपको दिखाई देता है। मैं तो इतना ही कहूंगा कि उत्तरकांड रामचरितमानस दूध से घी जैसे तैयार होता है, तो रामचरितमानस का यह उत्तरकांड दूध में घी के समान है, दूध के घी के समान है और सारा सार आप लोगों को उत्तरकांड में प्राप्त होता है। उसमें राम राज्य की, आदर्श राम राज्य की स्थापना कैसे हुई और कैसा राज्य होना चाहिए, इसको प्रस्तुत करने का प्रयास tulasidas जी ने किया है और यह प्रयास यशस्वी हुआ है, यह महत्वपूर्ण है। tulasidas जी के रामचरितमानस के का हमने संक्षिप्त परिचय देखा। हम लोग ये भी देखते हैं कि tulasidas की, tulasidas ने बहुत सारी रचनाएं लिखी, उसमें उनका रामचरितमानस हम सभी लोगों ने उसका परिचय दिया। रामलला नहच्छू नाम की जो रचना है, उस रचना में राम के बचपन का रूप आपको दिखाई देगा। वैराग्य संदीपिनी दूसरी रचना है, बरवे रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, रामाज्ञा प्रश्न, कवितावली, गीतावली, गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, हनुमान बाहु आदि रचनाएं तुलसी जी की प्रसिद्ध है। इस प्रकार दोस्तों हमने गोस्वामी tulasidas जी का संक्षिप्त परिचय देखा है इनकी, और मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। इतना सुंदर भारतीय संस्कृति का सुवचन हमें रामचरितमानस ने दिया है। जय हिंद, जय कर्मवीर।